अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। साथ ही नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें।
महेन्द्र सिंह धोनी भारतीय क्रिकेट टीम के सफल कप्तानों में से एक हैं। धोनी की कप्तानी में टीम इंडिया ने विश्व कप सहित कई बड़ी प्रतियोगिता जीतने में अहम भूमिका निभाई है। लेकिन टीम इंडिया के इस दिग्गज पूर्व कप्तान को कई बार आलोचना का शिकार होना पड़ा है। इसी कड़ी में हैं युवराज सिंह के पिता योगराज सिंह। योगराज सिंह कोई भी अवसर नहीं चूकते धोनी पर हमला बोलने से। हाल ही में युवराज सिंह के पिता योगराज सिंह ने पूर्व इंडियन कैप्टन धोनी पर हमला बोलते हुए कहा कि सौरभ गांगुली की कप्तानी में कई युवाओं को अपना बेस्ट प्रदर्शन करने का मौका मिला और उन्होंने कई युवा खिलाड़ियों को मौका भी दिया, लेकिन महेंद्र सिंह धोनी की कप्तानी में कोई युवा खिलाड़ियों को ज्यादा समर्थन नहीं मिला। इसी बीच उन्होंने धोनी की कप्तानी को लेकर भी कहा कि युवराज सिंह को भारतीय टीम का कप्तान बनना था, लेकिन किस्मत से धोनी बन गए थे। साथ ही योगराज सिंह ने कहा कि धोनी, विराट और टीम के चयनकर्ताओं ने मिलकर युवराज सिंह को धोखा दिया है। बता दें कि महेंद्र सिंह धोनी को साल दो हज़ार सात में टीम इंडिया की कप्तानी तब दी गई थी जब इस टीम ने वनडे विश्व कप में काफी खराब प्रदर्शन किया था। हालांकि धोनी की कप्तानी में टीम इंडिया को बड़ी-बड़ी कामयाबी मिली है, लेकिन योगराज सिंह ने धोनी पर टिप्पणी करना नहीं छोड़ा। बहरहाल बता दें कि फिलहाल लॉकडाउन के चलते अभी सब खेल प्रतियोगिताओं पर विराम लगा हुआ है। भारत में भी इंडियन प्रीमियर लीग के तेरहवें सीजन को कोरोना के बढ़ते प्रकोप को देखते हुए स्थगित कर दिया गया है। ऐसे में इस समय सभी खिलाड़ी अपने परिवार के साथ घर पर ही समय व्यतीत कर रहे हैं।